आज के इस लिटोरी टर्म में हम जानेंगे कि नेगेटिव क्या होता है किसने ये टर्म कोईन किया दिया है किसने और क 오른 इसकी छिश्टरी है हम इसे जानेगे नेगेटिव क्फट लेटी तो इक ऐसी एसी मिठेटिक हैं है जहां पर राइटर क्या करता है बिना किसी तर्क के बिना किसी ही में के उस कि भरी हुई है वहां तर्व पहुचने का 유चा करता है अपनी राइटिंग के थरू और उसे अधुING करने का अपनी राइटिंग के थरू मगर वह यह कुई है कोई रीजन नहीं कि आप लगा सकते कि और ये भी नहीं सोच सकते कि ऐसा हो भी सकता है या नहीं हो सकता है कीट्स ने इस पर बहुत बात की है कीट्स ने अपनी जो पॉइंट ग्रेशियन अर्न लिखी है तो ग्रेशियन अर्न में जब लिखते हैं तो उसके बारे में बताते हैं और वो कहते है जो पिक्चर है उसके बारे में जब बात करते हैं तो उसकी ब्यूटी को डिफाइन करते हैं तो यह क्या है एक सोच से परे ही है कि कोई इतनी पुरानी है और उसमें आज भी सुंदरता जो है पोईट देशने कंट्राइब कर रहा है और कह रहा है कि और भी आगे तक और फिर उसको बहुत सारी और चीज़ों से वह को रिलेट करके उसको बता रहा है तो इतना जादा इतना जादा उसमें खो जाना कि वहां से बापस आने में भी टाइम लगे ठीक है तो नेगेटिव कैपिलिटी से कहते हैं क्या रीजन है कि नेगेटिव कैपिलिटी जो है इतना इमेजिनेशन उस ब्यूटी तक हद तक पहुँचना उस सुन्दर तक उस ब्यूटी की जहां पर जो एक क्रियेट जो तुम कर रहे हैं उपनी इमेजिनेशन राइटिंग के थुरू जिसका कोई साइंटिफिक रीजन नहीं है वहां आपको क्या करना पड़ रहा है एक्स्ट्रा सेंसरी एक्सपीरियंस करना पड़ रहा है मतलब जो हमारी फाइप सेंसेज हैं जो हमारी फाइप सेंसेज हैं जो देख पाती हैं फील कर पाती हैं सुन पाती हैं महसूस कर पाती हैं इन से भी ब्यॉंड एक और सेंसेज हैं जो क्या कहेंगे तुम वो सेंसेज तो मैंड दिल से है जो करे जी चारे को जो है युसी के नार देम में प्रश्मागे युजे सबड़ कर रही है बहुत से बीडियोत्य सक्मेटर कर रही है की ऐसे है था हुट के रही है वो प्रिजेंट टाइम का जो दुख है, दर्द है और जो है ना उससे बचने के लिए वो सायद उस अंसार में उस सु ब्यॉंड में जाना चाहता है और वो उसका एक बात तो यह कि उससे बचने के लिए जाना चाहता है और दूसरी बात यह कि वो ऐसा करने का ट्राइ कर रहा है तो सबसे पहले यहां देखते हैं कि यह जो negative capability फ्रेज है कोईन किया जाता है र्रोमेंटिक पोई जोन कीर्स के दौरा और अधीन हंडर सैवेंटीन में इसलिए इसका डेट हमें याद जरूरी है क्यों क्योंकि जोन कीर्ष नेगिटिब capability की बात करते हैं तो यह बात हमें कहां से पता चलती है यह बात हमें एक लाइटर के थू पता है ठीक है आगे हम इसी को देखेंगे और सब्सक्ते पहले अभी यह देखेंगे कि इसका मीनिंग क्या है इक योगयता होती है क्या करना तु गैट विजन ऑफ ब्यूटी है ना विजन वो दरश्य प्राप्त करना और क्या किस चीज का व्यूटी का इन ओल थिंग्स और सारी ह यहीं चीजु में, In spite of intellectual confusion, बिना किसी बादिक भरम के confusion के, uncertainties के, अनिस्चित्ता के, doubt संदह के, और mysteries, रहशे के, and absence of evidence, बिना किसी तथे के, बिना किसी तथे के basis पर, क्या करना, उस vision को प्राप्त करना, जहां beauty जो छुपी हुई है, और उस beauty के, beauty में जब आपको उस beauty की बात कर रहे हैं, हाना, तो वहां पर ये नहीं की, कोई तर्क लगाया गाई, हाना, कोई उसमें ऐसे क्यूं तो फिर, हाना, ऐसे क्यूं ऐसा होगा तो ऐसा होगा, no, there is nothing if and but, there is no if and but there, but it is something that is for enjoyment, हाना, तो उसको enjoy करना, because he says that, heart melodies are sweet, heart melodies are sweet, but those unheard are sweeter, ठीक है, तो heart melodies जो है, जो सुना हुआ है, हमने जो राग, गाने, वो सुने हुए हैं, वो तो हमें अच्छे प्यारे लगते हैं, पर कही न कहीं कुछ ऐसे भी होंगे, जो हमने नहीं सुने हैं, और हम उनको क्या करें, imagine करें, imagine हम करें, यह एक music इस तरह का है, तो इससे भी परें, और भी सुन्दर कहसा music हो सकता है, उस imagination, वो imagination जो होगी, that is sweeter, जो हमने सुनी नहीं है, that is, जो बनने वाली है, that is sweeter, तो वो क्या है, उसको imagine करना, सुना हुआ है, उससे भी परें, उसे imagine करना, वो reality से दूर भाग जाता है, और एक परलोप में चला जाता है, हम कहेंगे, कि वही चीज negative capability है, वही चीज क्या है, negative capability है, ठीक है, ऐसा करके क्या होगा, ऐसा करके, writer कुछ imagine से भी परें, imagine कुछ और अच्छा सा create करने का, try करेगा, जहां पर कोई तर्क वितर्क थी बात नहीं कर सकते हैं, ठीक है, इसकी history क्या है, कैसे यह जो term है, negative capability, origin होता है, तो यह बात पता चलती है, letter के थूरू जो प्ठीट से लिखने अपते, अपने भाई, George और Tom को, और कम लिखते हैं, 1817, और यह 21 December 1817 है, तब यह लिखते हैं, he wrote that, और उन्होंने लिखा कि, एक rider है, sexpear, जो क्या है, वो एक man है, of great achievement के, क्यों, क्यूंकि वो possess करते हैं, उनके पास है, क्या, कि वो quality है, उनके पास, और इन एवेंट्मेंस भरी हुई है, और उनके पास, और क्या quality, इस quality was his negative capability, और वो क्वालिटी है, और उनकी negative capability है, वो उनकी negative capability है, और जब बोरिखते हैं, तो लिखते हैं, लिखते हैं, और उसमें खो जाते हैं, वहाँ पर वो, जो कोई करेक्टर की बात कर रहे हैं, या फिर किसी भी चीज की बात करें तो फिर उस में तर्क वितर्क करने की बात नहीं करते हैं आप देख लीजिए उनकी बहुत सारे प्ले है और एस यू लाइक इट को आप देखिये तो वह फॉरेस्ट ओफ आर्डन की बात करते हैं और वहाँ पर एक ऐसा उल्म है जो जो उसे मारना जायता था अब उसका बिल्कुल क्या वह भुरी तरह से चेंज हो जाता है अब यह जो चेंजिबिलिटी है, कही न कहीन, क्या है जो बिल्कुल तर्क्शंगत नहीं कि वह उसे मारने आजाता फिर उसे चेंज कैसे हो गया तो वहां पर इस तरह की कुछ ऐसे प्रिजेंडेशन करेक्टर हैं जहां पर हम जो है अगर तर्ग लगाएंगे माइंड लगाएंगे तो क्यों ऐसा कुशन करेंगे बट जो लिखने के वह फ्लो में ऐसे बहे जाते हैं वहां क्यों का जब ध्या तो तब वह क्या होते हैं राइटर एक लिमिट से भी परे ऊपर चल जाते हैं वही उनकी नेगेटिव क्यापिबिलिटी कही जाती है कीट्स के अकॉर्डिंग ठीक है अब यहां पे है कि इस अन आर्टिस्टिक एक्स्पीरियंस यह क्या है अनुभव है और कैसा अनुभव को देख लीजिए तो साइंस विक्शन में भी नेगेटिव क्यापिबिलिटी है कि बास्तविक्टा से परे की एक बात कहीं जाती है और जो अभी तो जब तब प्रूफ नहीं होती तो हम तो से कहेंगे क्यों ऐसा तो नहीं हो सकता ऐसा कैसे हो सकता है मगर वह बास्तविक् और जब कोई उनका फैन करता होगा तो उसका हाथ दुख जाता होगा तो अपने दिमाग में सोचता होगा कि कास कुछ ऐसा सिस्टम हो जाए कि मेरे मुझे पूरी रात इसका फैन ना करना पड़े इस रादा माहराजा का और इसको हावा भी हो जाए और वो खुद तो उसके बुक्राइब पूर्ण कुछ तो उसका इसा सोचना थी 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 मगर आथ जी क्या है कि वह वह फैनिंग है जहां किसी को ऐसे हाथ नहीं आप मंखा नहीं करना पड़ता हो और हमें हावा और फुरा थंदक का अनुभव भी होता है तो ये पहले अगर ऐसा सोचना का पहले कि मैं 1000 साल पहले भी तो फिर यह क्या था? वह मतलब एक नेगेटिव कैपपिलिटी की थी वह तो नेगेटिव कैपपिलिटी के थुरू हम उस अनोखी दुना में इमैजीनेशन में जा सकते हैं इमैजीनेशन का सोर्स हो सकती है बहुर अच्छी बात यह कही है तो यह क्या था आर्टिस्टिक इस्पीरियंस था जो कम्यूनिकेट करता है वाई राइटर नेखिम ग्रेट और यही जो बात है नेगेटिव कैपिलिटी उसे ग्रेट बनाने का काम करती है क्यों क्योंकि वह दुनिया से अलगी हटके लिखने का काम करता है जो कि जिसमें सौंदरता भरी हुई है अब आप देखिए एंटीमियन जो कीट्स की पोईम है जहां वो कहते हैं अधिंग ऑफ व्यूटी वॉल्स अजॉय फॉर एवर और वहीं उनकी जो दूसरी पोईम है ओड और और ग्र की बात करते हैं एक और बात है इंपोर्टेंट है और वो उसी सेम लेटर में कहते हैं कि वर्ट्स बर्थ और कॉलिज है ना इमेजिनिस्म को एक लिखने की तरह राइटिंग के तरीके को पैटरन से अलग हटकर भी इन्होंने लिखा था वोंकर फिर वो कहते हैं मतलर इन ल लाउसоде रिकल तुरुथ चिश्ट ब्यूट्uttि we allher tap के बजाएं वो जो अप तहैं कि वो हम्सकिनOS राधू करते हैं तो यहीं क्या है यहीं है ने कि टिप क्या पिडेटी इसमें हमें याद रखना है कि जो तर्म है क्या जाता है कि कीप्स के द्वारा और उनकी जो पॉइंड जाता है उनके जो ओड्स हैं, वहां पर इन्हें लिखने का काम करते हैं, उनकी राइटिंग में ये नेगिटिव कैपबिलिटी हमें देखने को मिलती है, तब कि वो सिक्स्पियर को प्रेज करते हैं, कि उनके जो प्रेज हैं, उनमें नेगिटिव कैपबिलिटी देखने को मिलती है, जबकि Wordsworth और Conridge को कहते हैं कि इनकी राइटिंग में जबकि रुमेंटिसिज्म के वो हैं लिखने का पैटर्न वो चेंज करते हैं मगर फिर भी नेगिटिव कैपिलिटी वहाँ देखने के लिए नहीं मिलती हो करती हूँ आपको यह समझ में आया होगा अच्छा लगा होगा लैक्सेय सबस्काइब करके मुझे हैब करें थैंक यू